हेलो नमस्कार। यदि आप लोग वर्ष 2024 में इंटरमीडिएट की कक्षा पास किए हैं और आप सभी लोग भी स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन किए हैं पच्चीस हज़ार स्कॉलरशिप के लिए या फिर फर्स्ट डिवीज़न के लिए, तो आप सभी को यदि अप्लाई कर दिए हैं, अपना रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं और अभी तक आप लोग को अपना रजिस्ट्रेशन का स्टेटस पता नहीं है कि अभी आप लोग का जो भी फॉर्म है वह किस स्टेज में पहुँचा हुआ है, साथ साथ आप लोग का यूजर आईडी पासवर्ड कब तक मिलेगा, कब तक आप सभी लोग अपने फॉर्म को फाइनलाइज करेंगे, इस वीडियो में हम आप सबको उसी के रिगार्डिंग पूरी जानकारी बताने वाले हैं और आप सभी को लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं कि आप लोग अपना स्टेटस को किस प्रकार से चेक करेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यदि आप लोग ये सारी जानकारी चेक करना चाहते हैं तो आपसे वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी लिंक दिया गया है वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ से आने के बाद आप सब लोग डायरेक्टली यहाँ पे आ जाइएगा और यहाँ पे आने के बाद आप लोग को कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिलेगा। यदि आप लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो यहाँ पे देख सकते हैं student click here to apply, जिस पे आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप सभी लोग यहाँ से आकर के अपना जो भी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं आप सबको बता दूँ कि यहाँ पे जो भी यदि आप लोग इंटरमीडिएट कक्षा 2024 में फर्स्ट डिवीजन से गर्ल्स स्टूडेंट है और पास किए हैं तो आप लोग को दो तरह का स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है। पहला यहाँ पे मेधावृत्ति योजना के अंतर्गत आप लोग को स्कॉलरशिप दी जाती है। दूसरा, यदि आप लोग ने आप लोग जो भी इंटरमीडिएट कक्षा पास किए हैं तो उसके अंतर्गत भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग आ करके अपना जो भी रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे कर सकते हैं। यदि आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो यहाँ पे आप लोग के करेंगे। यदि आप लोगों ने अपना रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आइए हम आप सबको बताते हैं कि किस प्रकार से आप सब लोग स्टेटस को चेक करेंगे। तो ऊपर में आप लोग को एक रिपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोग को सेकेंड नंबर पर आप लोग देख सकते हैं click here to view application status, जिस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने एक नया पेज खुल करके सामने आ जाएगा। यहाँ से ही आप लोग अपना स्टेटस को चेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप सभी को अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पे डालना है, उसके बाद सर्च बटन पे क्लिक करना। जैसे ही आप सब लोग सर्च बटन पे क्लिक करते हैं तो आप सभी का जो भी सारा डिटेल है वो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लोग का सारा नाम वगैरह रहेगा और जो भी आप लोग का यहाँ पे अकाउंट वेरिफिकेशन होगा वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का अकाउंट वेरिफिकेशन में नोट सेंड है। और आपसे वो बता दें कि यदि आप लोगों ने अप्लाई किए हैं तो आप लोग को बैंक अकाउंट में आधार सीडेड होना आवश्यक है। यदि आप लोग नहीं है तो आप लोग जल्द से जल्द अपना सीडेड करवा लें, तभी आप लोग का इसका जो भी लाभ है वो दिया जाएगा। यदि आप लोग को पता नहीं है कि किस प्रकार से Aadhar Seeding चेक करते हैं तो आप लोग को मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूँ, वो वीडियो जा करके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नेम वेरिफिकेशन इंटीएड है, उसके बाद आधार वेरिफिकेशन भी, डीओबी वेरिफिकेशन, उसके बाद यहाँ पे नो है, यानी कि अभी इसका जो भी पूरी तरह से फॉर्म है वो अप्रूव्ड नहीं हुआ है। ये सारा फॉर्म अप्रूव्ड होने के बाद ही आप लोग को यूजर आईडी पासवर्ड दिया जाता है।
जिस समय आप लोग अपना जो भी रजिस्ट्रेशन किए होंगे उसी समय आप लोगों को एक यहाँ पे जो भी इंस्ट्रक्शन है वो देखने को मिलेगा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपका आवेदन अभी पूरा नहीं हुआ है, कृपया विभागीय सत्यापन की प्रतीक्षा करें। विभागीय सत्यापन के बाद आपका आवेदन पूरा करने के लिए आपकी पंजीकृत ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर पर उपयोगकर्ता यूजर आईडी तथा पासवर्ड दिए जाएंगे। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मोबाइल पर ले सकते हैं। यानी कि आप लोग का अभी सत्यापन कंप्लीट नहीं हुआ है। यदि आप लोग का ये सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं तो जब तक कि आप लोग का सारा चीज़ अप्रूव्ड नहीं हो जाता है तो तब तक आप लोग का जो भी यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड है वो नहीं दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड सात दिनों के अंदर, यानी कि यदि आप लोग यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाता है तो सात दिन के अंदर अंदर अपना जो भी फॉर्म है वो फाइनलाइज करेंगे। उसके बाद ही आप लोग को स्कॉलरशिप की राशि दी जाएगी। तो आप सब लोग यहाँ पे आकर के अपना स्टेटस को चेक करते रहेंगे। यदि आप लोग का सारा चीज़ अप्रूव्ड हो चुका है तो आप लोग का यूजर आईडी पासवर्ड मिल चुका होगा। यदि आप लोग को यूजर आईडी पासवर्ड मिल चुका है तो आप लोग उस केस में अपने फॉर्म को फाइनलाइज करेंगे, उसके बाद ही आप लोग का स्कॉलरशिप का लाभ दिया जाएगा। ये सिर्फ आप लोग का अभी रजिस्ट्रेशन हुआ है, आप लोग का फॉर्म फाइनलाइज अभी पेंडिंग है। सो इस प्रकार से आप सब लोग अपना जो भी रजिस्ट्रेशन का स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। यदि आप लोग का इसके रिगार्डिंग किसी प्रकार की कन्फ्यूजन है तो आप सब लोग नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के।